नमस्कार दोस्तों, StudyIQ में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। मेरा नाम है डॉक्टर महिपाल सिंह राठौड़। अभी हाल ही में तेरह अक्टूबर दो हज़ार उन्नीस को भारत की mariam thresia को संत की उपाधि दी गई पोप फ्रांसिस द्वारा। इन्हें सेंटहुड के लिए एलिवेट किया गया, कैननाइजेशन हुआ। तो इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि किसी भी व्यक्ति को सेंट बनाने का प्रोसीजर क्या है क्रिश्चियनिटी में, कैसे किसी को संत की उपाधि दी जाती है, उसका एक लंबा प्रोसीजर है, कई स्टेजेस हैं। बीटिफिकेशन, कैननाइजेशन, ये सभी शब्द जो आपने शायद अखबार में पढ़े होंगे इस न्यूज़ से रिलेटेड, उनका मतलब क्या है और कैसे वो प्रोसेस काम करते हैं, तो ये सभी हम डिस्कस करेंगे इस वीडियो में। अगर आप मुझसे सोशल मीडिया पर जुड़ना चाहते हैं तो मेरी इंस्टाग्राम आईडी है Rathore dot Mahipal, Facebook page है महिपाल सिंह राठौड़ के नाम से, और पीडीएफ डाउनलोड करने के लिए आप टेलीग्राम चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। StudyIQ के सभी पेन ड्राइव कोर्सेज पे सेवेंटी परसेंट डिस्काउंट चल रहा है, जो आज यानी अट्ठारह अक्टूबर से स्टार्ट है और तीस अक्टूबर दो हज़ार उन्नीस तक जारी रहेगा। हमारी website study I Q dot com visit कीजिए और इस सेल का फ़ायदा उठाइए। तो तेरह अक्टूबर को mariam thresia, जो केरल को बिलोंग करती थी, केरल राज्य से थी, उन्हें संत की उपाधि दी पोप फ्रांसिस ने। ये सेरेमनी हुई वेटिकन सिटी रोम में, और ये इकलौती संत नहीं बनी है, कुछ और भी लोग थे दुनिया के अलग अलग हिस्सों से। तो जैसे इंग्लैंड के cardinal John Henry Newman, Switzerland की महिला मार्गरीटे बेस, ब्राज़ील की सिस्टर डोल्चे लोपेस और इटा, इटली की सिस्टर जेसुपीना वैनिनी। तो भारत से mariam thresia जो हैं ये केरल की को बिलोंग करती थी और इनका जन्म हुआ था अट्ठारह सौ छिहत्तर में और इनकी मृत्यु हुई थी उन्नीस सौ छब्बीस में। तो केवल पचास साल की उम्र में ही इन्होंने इतने अच्छे काम किए कि इन्हें संत की उपाधि दी गई। और भारत में तो ये पहले से ही केरला में अपने काम के लिए बहुत जानी जाती हैं, जो इन्होंने क्रिश्चियन मिशंस के लिए किया है वो बहुत फेमस है इनका काम। तो इनका जन्म हुआ था अठारह सौ छिहत्तर में केरल के एक गांव पुतेनचीरा में, जो त्रिशूर डिस्ट्रिक्ट में है। अगर यहाँ पर मैं कोई भी नाम गलत प्रोनाउंस कर रहा हूँ तो माफ़ कीजिएगा, मुझे सही प्रोनाउंसिएशन पता नहीं है। अगर गलत कर रहा हूँ तो आप कमेंट में ज़रूर मुझे करेक्ट कीजिए कि केरल में इसे कैसे प्रोनाउंस किया जाता है। तो उन्नीस सौ चौदह में सिस्टर थ्रेसिया ने एक कॉन्ग्रीगेशन, एक संस्थान की स्थापना करी जिसे कहते हैं कॉन्ग्रीगेशन ऑफ होली फैमिली। तो जैसे मदर टेरेसा ने मिशनरीज ऑफ चैरिटी की स्थापना करी थी, वैसे ही इन्होंने कॉन्ग्रीगेशन ऑफ होली फैमिली की स्थापना करी, जो आगे जाकर एक काफ़ी बड़ा प्रोमिनेंट रिलीजियस कॉन्ग्रीगेशन बन गया सीरियो मालाबार चर्च के अधीन। केरल में ज़्यादातर जो कैथलिक्स हैं वो सीरियन सीरियो मालाबार चर्च के अधीन आते हैं। तो थ्रेसिया मन मनकीडियन जो इनका ओरिजिनल नाम था जन्म का, इन्होंने बाद में अपने नाम के आगे मरियम लगा लिया था आफ्टर सेंट मेरी। तो mariam thresia केरल में काफ़ी फेमस थी अपने काम के लिए, सोशल वर्क के लिए। इन्होंने बहुत कुछ किया क्रिश्चियन धर्म को आगे बढ़ाने के लिए, साथ साथ ही गरीबों की सेवा के लिए। और दूसरी चीज़, इन्हें विजन्स आते थे। इन्हें ऐसा माना जाता था कि ये डायरेक्टली गॉड से कनेक्टेड हैं क्योंकि इन्हें विजन्स आते हैं। साथ ही साथ इनके हाथ पर एक निशान था, स्टिग्माटा जिसे कहते हैं। क्रिश्चियनिटी में इसे बहुत ही बहुत ही रेयर माना जाता है। बहुत ही कम ऐसे संत हैं या बहुत कम महान लोग हैं जिनके हाथों पर ये सिंबल आते हैं। स्टिग्माटा वो निशान है जो जीसस क्राइस्ट के हाथों पर थे जब उन्हें सूली पर चढ़ाया गया, तो उनके हाथों में कील ठोक कर सूली पर चढ़ाया गया था, तो उस कील का जो निशान है वो उनके हाथ पर, हथेलियों पर दिखता था। वैसा ही निशान इनके हाथ पर भी था, लेकिन इन्होंने इसे अपनी पूरी ज़िंदगी छुपाए रखा। तो ये अपने काम के लिए पूरी अपनी ज़िंदगी इन्होंने क्रिश्चियन मिशन और गरीबों की सेवा के लिए दे दी और उन्नीस सौ छब्बीस में केवल पचास की उम्र में इनकी मृत्यु भी हो गई थी। अब हम आते हैं सेंट पर कि ये क्रिश्चियनिटी में सेंट किसे कहा जाता है या कौन होते हैं सेंट, या क्या प्रोसेस है कि इन्हें सेंट आ, किसी को सेंट बनाया जाए। तो कई सेंट के आपने नाम सुने होंगे, सेंट थॉमस, आपने सुना होगा सेंट टेरेसा, जो अभी हम भारत की मदर टेरेसा है वो भी सेंट टेरेसा बन चुकी हैं। तो कई स्कूल्स के नाम आप देखेंगे जैसे सेंट थॉमस, सेंट पॉल, ये सारे जो व्यक्ति हैं ये किसी ना किसी समय जीवित थे और इन्हें बाद में सेंट की उपाधि दी गई थी। तो वर्ड सेंट लैटिन में आता है सैंक्टस शब्द से और इसका लिटरल मीनिंग होता है होली यानी पवित्र। तो बहुत ही पवित्र कोई व्यक्ति है तो उसे संत की उपाधि दी जाएगी। तो according to church a saint is anyone in heaven, जो इस वक्त हेवन में है यानी कि स्वर्ग में है, और वो ग्रेट क्लाउड ऑफ विटनेसेस बनाता है। देखो, धर्म की थियोलॉजी में हमें जाने की ज़रूरत नहीं है, लेकिन आप बेसिक इतना सा समझो कि सेंट वो व्यक्ति बन सकता है, पहली बात, जो जिंदा नहीं है, यानी मृत्यु के बाद ही सेंट की उपाधि दी जा सकती है, किसी जीवित व्यक्ति को सेंट नहीं कहा जा सकता। ये एक बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है कैथोलिक चर्च में, और ऐसा माना जाता है कि जब वो स्वर्ग में है तभी उसे सेंट की उपाधि दी जा सकती है। तो the title saint denotes a person who has been formally canonized. इसका मतलब मैं आपको आगे बताऊंगा। अभी ये कैननाइज्ड का मतलब है कि ऑफिशियली सेंट की उपाधि दे देना, इसे कहते हैं canonization. Officially and authoritatively declared a saint by the church. तो क्रिश्चियन धर्म में आप किसी को भी सेंट नहीं कह सकते। पहले, आज से हज़ार साल पहले तक ऐसा होता था कि जो ज़्यादा पॉपुलर है उसे लोग सेंट कहना शुरू कर देते थे, लेकिन बारह सौ ईस्वी के बाद में ये प्रोसेस थोड़ा सा फॉर्मलाइज हो गया है। अलग अलग पोप ने इसके लिए कुछ क्राइटेरिया ले डाउन किए, कुछ कंडीशंस रखी कि ये कंडीशंस मीट होती हैं तो ही व्यक्ति सेंट कहलाएगा। तो अब ऑफिशियली चर्च जिन्हें दर्जा देता है केवल वो सेंट कहलाते हैं। सेंटहुड की इतनी इंपॉर्टेंस क्यों है? एक बार अगर किसी व्यक्ति को कैननाइज कर दिया गया यानी उसे संत बना दिया गया तो उसे चर्च में एक बहुत ही अच्छा दर्जा मिलता है, वेनरेटेड पोजीशन, यानी कि उसे भगवान या जीसस क्राइस्ट के नहीं लेकिन उनसे जस्ट नीचे वाली पोजीशन उन्हें मिलती है। तो ये जो सेंट्स हैं कुछ हज़ार की संख्या में ही सेंट हैं क्रिश्चियनिटी में, और उनमें भी जो फेमस हैं वो कुछ सौ की संख्या में ही हैं। तो जो सेंट हैं वो उनके नाम पर चर्च चर्च रन इंस्टीट्यूशंस रखे जा सकते हैं। जैसे आप स्कूलों के नाम देखेंगे तो सेंट पॉल या सेंट थॉमस, ये सभी फेमस सेंट थे, तो इनके पीछे आपको स्कूल्स मिलेंगे, ऑर्फनेजेस मिलेंगे। माता पिता अपने बच्चों के नाम उन सेंट के नाम पर रखना शुरू कर देते हैं। तो ये भी पोजीशन तब आती है जब कैननाइजेशन का प्रोसेस खत्म हो जाएगा। फिर जो भी सेंट डिक्लेयर होता है उनके नाम का एक दिन होता है, उस दिन फेस्टिवल होता है, काफ़ी धूमधाम से उसे मनाया जाता है। जहाँ पर उनका जन्म हुआ, जहाँ पर उनकी मृत्यु हुई, वो सभी सेंटर्स फॉर पिलग्रिमेज बन जाते हैं। लोग वहाँ पर अपनी प्रेयर्स कहने के लिए आते हैं, <clears throat> उन्हें अपनी प्रेयर्स में याद भी करते हैं। तो ये सेंटहुड की इंपॉर्टेंस है। तो कैथोलिक चर्च में बहुत लंबी लिस्ट है सेंट्स की, और ये शुरुआत से चर्च काम करता आ रहा है कि सेंट की उपाधि दे। हाँ, बिल्कुल शुरुआती सदियों में सेंट उन्हें कहा जाता था जो रोमन एम्पायर के खिलाफ क्रिश्चियन धर्म को बढ़ावा देने के लिए जिन्हें मार दिया गया, जैसे जीसस क्राइस्ट खुद के साथ हुआ था। तो वैसे क्रिश्चियनिटी के लिए लड़ते हुए जिनकी डेथ हुई या फिर जिन्हें सूली पर चढ़ा दिया गया, उनको सेंट की उपाधि दी जाती थी। लेकिन हाल ही के सालों में, पिछले दो सौ पाँच सौ सालों में ऐसा हो रहा है कि उन लोगों को सेंट की उपाधि दी जाती है जिन्होंने अपने जीवन में मे बी डेथ नहीं हुई हो धर्म को बढ़ाने के लिए, लेकिन बहुत हीरोइक काम किए हैं अपने जीवन में, बहुत अच्छे काम किए हैं धर्म को बढ़ावा देने के लिए या फिर लोगों की सहायता करने के लिए। सेंट ब्रॉडली दो कैटेगरी के होते हैं, मार्टर्स यानी शहीद और कन्फेसर्स। तो मार्टर्स वो हैं जो धर्म के लिए लड़ते लड़ते जिन्होंने अपनी जान की बलि कुर्बानी दे दी, तो ये धर्म के लिए मारे गए। तो ये तो शुरुआत के चार सौ पाँच सौ साल में ज़्यादा थे, जब क्रिश्चियनिटी एक छोटा सा धर्म था और बढ़ रहा था। तो शुरुआती चार सौ साल क्रिश्चियनिटी में बहुत सारे मार्टर्स देखे गए, जैसे सेंट पॉल हैं। तो सेंट पॉल शुरुआती उन सेंट में से हैं जिन्होंने धर्म की धर्म के लिए अपनी जान दे दी। तो मार्टर्स के लिए आज भी केवल एक मिरेकल चाहिए, बस इतना सा फ़र्क है कि अगर उन्हें एक चमत्कार उन्होंने प्रूव कर दिया तो उन्हें सेंट बनाया जा सकता है। जबकि जो दूसरी कैटेगरी के हैं कन्फेसर्स, उन उनकी जीवन में उन्हें दो मिरेकल चाहिए, यानी दो चमत्कार उन्हें प्रूव करने होते हैं उनको सेंट बनाने के लिए। तो हीरोइक वर्च्यू बहुत ज़रूरी है, यानी उन्होंने अपने जीवन में हीरोइक अच्छे काम किए हों तो तब जाकर उन्हें सेंट बनाया जा सकता है। अब आते हैं हम प्रोसेस पर। तो प्रोसेस में चार स्टेज हैं। पहले स्टेज में कहलाता है व्यक्ति सर्वेंट ऑफ गॉड, दूसरे में कहलाता है वेनरेबल, तीसरे में उन्हें ब्लेसेड कहा जाता है और चौथे में उन्हें कहा जाता है सेंट। तो ये प्रोसेस है और इस पूरे को कहते हैं कैननाइजेशन, यानी एक आम आदमी के, एक धार्मिक आदमी के संत बनने की पूरे प्रक्रिया को कहा जाएगा कैननाइजेशन। और जब कैननाइज्ड हो जाता है व्यक्ति तो वो कहलाता है सेंट। और उसमें जो ये वाली स्टेज है इसे कहते हैं बीटिफिकेशन। आगे आ जाएगा फिर से। तो बीटिफिकेशन और कैननाइजेशन ये स्टेजेस हैं और इस पूरे प्रोसेस को भी कैननाइजेशन कहा जाता है। तो अब इसका एक ब्रीफ रोड मैप आप यहाँ पे देख लो। सबसे पहले एक लोकल रिक्वेस्ट आनी चाहिए, जैसे अगर केरल से थी mariam thresia, तो केरल का जो बिशप, केरल के जो बिशप हैं, केरल की जो डायसीज है यानी रिलीजियस एरिया है, वहाँ का जो हेड है यानी बिशप, वो आगे रिक्वेस्ट भेजेंगे कि हमें इस इस एरिया में जो ये व्यक्ति था इसे हमें सेंट घोषित करवाना है। फिर उसके बाद सेकंड स्टेज होता है वेटिकन से रिव्यू होगा, यानी वेटिकन सिटी यानी चर्च के हेडक्वार्टर से, वहाँ से रिव्यू होगा कि हाँ जो बातें उनकी जीवन के बारे में कही गई है वो सही है या नहीं। तीसरा स्टेज होता है बीटिफिकेशन, ब्लेसेड यानी बीटिफिकेशन होने के बाद उस व्यक्ति को प्रेयर्स में उसका नाम लिया जा सकता है। और फाइनली कैननाइजेशन का प्रोसेस है, उसके बाद कहा जाता है उस व्यक्ति को सेंट, तो उसके नाम के आगे सेंट लग जाएगा। तो अब जहां पर भी mariam thresia का नाम यूज होगा उन्हें सेंट mariam thresia या सेंट थ्रेसिया कहा जाएगा।
अब ये प्रक्रिया इतनी लंबी है, मैंने आपको ये जो चार स्टेज बताए ये एक या दो महीने में पूरे नहीं होते हैं। इसमें आमतौर पर कम से कम बीस से तीस साल लग जाते हैं अभी, और कई बार तो पचास साठ साल भी लग जाते हैं। जैसे कि mariam thresia के लिए ये कार्रवाई पूरी शुरू हुई थी उन्नीस सौ पचहत्तर में। उन्नीस सौ पचहत्तर में उन्हें उन्होंने फर्स्ट स्टेज क्लियर किया, सेकंड स्टेज वेनरेबल उन्हें घोषित किया गया उन्नीस सौ निन्यानवे में, बीटिफिकेशन हुआ दो हज़ार में, और अब जाकर कैननाइजेशन हुआ है। तो आप देख सकते हैं ऑलमोस्ट पैंतालीस साल तो इन्हें ही लग गए। सबसे fastest, one of the fastest जो कैननाइजेशन हुआ है वो हुआ है सेंट टेरेसा का। जो मदर टेरेसा थी कैलकाटा की, उनकी डेथ हुई थी सत्तानवे में और उनका जो प्रोसेस है वो खत्म हुआ था दो हज़ार सोलह में। तो केवल उन्नीस सालों में इन्हें सेंट बनाया गया, which is kind of a record. Modern history में इससे जल्द इनसे जल्दी किसी को सेंट नहीं बनाया गया है। आमतौर पर पचास साल तो लग ही जाते हैं डेथ के बाद, पचास या सौ साल तक भी ये प्रक्रिया चलती है कई बार। अब इस प्रक्रिया को थोड़ा डिटेल में देखते हैं। पहला स्टेप है सर्वेंट ऑफ गॉड की उपाधि मिलना। तो ये प्रोसेस डेथ के पाँच साल बाद शुरू हो सकता है, यानी जीते जी किसी को संत की उपाधि नहीं मिलेगी और मरने के भी पाँच साल बाद ये प्रोसेस शुरू होगा। इसके कुछ ही एक्सेप्शंस हैं, जैसे रिसेंटली मदर टेरेसा के केस में ये पाँच साल का क्राइटेरिया वेव ऑफ कर दिया था चर्च ने। फिर तीन चीज़ें देखता है लोकल डायसीज, यानी जो लोकल बिशप है वो देखेंगे कि उस व्यक्ति का जीवन हीरोइक हीरोइक वर्चू होना चाहिए उसके जीवन में, ऐसा माना जाना चाहिए आमतौर पर कि उस व्यक्ति को स्वर्ग ही नसीब हुआ होगा तो वो अभी स्वर्ग में है। तीसरा, कैथोलिक चर्च द्वारा उन्हें रिकग्निशन मिलनी चाहिए। ऐसा नहीं है कि वो व्यक्ति कैथोलिक चर्च के बाहर अपनी गतिविधि कर रहा था, नहीं, उनको रिकग्निशन मिलनी चाहिए कैथोलिक चर्च द्वारा। तो इस स्टेप में जो लोकल एरिया के डायसीज हैं वो पिटिशन करते हैं, यानी वो ये प्रक्रिया शुरू करते हैं कि पोटेंशियल सेंट के जीवन के बारे में इन्वेस्टिगेशन करी जाए, यानी उनके जीवन में जो घटनाएं हैं, जो लोग उनके बारे में बातें कहते हैं वो कितनी सही है। तो एक इन्वेस्टिगेशन शुरू होता है, उनके जीवन से जुड़े लोगों से बात करी जाती है, उनका इंटरव्यू लिया जाता है। ये काम लोकल डायसीज लेवल पे होता है। और अगर कोई व्यक्ति बोलता है कि उसने मेरे जीवन में इतना बड़ा चमत्कार किया या मेरे जीवन से रिलेटेड उन्होंने ये चेंजेस लाए, मुझ पर बहुत पॉजिटिव इंपैक्ट रहा, वो सारी चीज़ें लिखी जाती है। अगर उस पर, उस व्यक्ति ने खुद ने, जिसकी डेथ हो गई है, जिसे संत बनाना है, उसने खुद ने भी अगर कुछ लिखा है, उसकी राइटिंग्स हैं, तो वो भी आ, देखी जाती हैं, उन्हें भी एनालाइज किया जाता है। फिर एक रिपोर्ट तैयार होती है। अगर ये रिपोर्ट फेवरेबल है तो उस पर्सन को स्टेटस मिलता है सर्वेंट ऑफ गॉड का। अब आते हैं दूसरे स्टेप पर। दूसरा स्टेप अगर व्यक्ति पास कर जाता है तो उसे कहा जाता है वेनरेबल। वेनरेबल का मतलब होता है सम्माननीय। तो इस स्टेप में होता क्या है, लोकल बिशप यानी लोकल एरिया से जो फाइंडिंग आई है वो आती है रोम यानी वेटिकन सिटी। यहाँ पर एक कमेटी होती है वेटिकन की जिसको कहते हैं congregation of the causes of saints. ये फिर से इन्वेस्टिगेशन करती है अपने स्तर पर कि जो बातें कही गई है वो सही है या नहीं, और अगर वो व्यक्ति शहीद हुआ था तो क्या वो धर्म की रक्षा के लिए एक्चुअली में शहीद हुआ था। ये सब जांच करने के बाद उसे वेनरेबल का स्टेटस दिया जाता है। इस स्टेज को पास करने की इंपॉर्टेंस ये है कि अब उस व्यक्ति का नाम प्रेयर्स में लिया जा सकता है। तो जैसे भगवान को याद करते हैं वैसे ही उस व्यक्ति को भी प्रेयर्स में याद किया जा सकता है, जिसे कहते हैं इंटरसेशन इन प्रेयर। और इसकी इंपॉर्टेंस ये है कि जो अपनी प्रेयर में मदद मांगता है उसी को मदद मिलती है। और मदद किस रूप में मिलती है? चमत्कार के रूप में, मिरेकल के रूप में, एक दैवीय चमत्कार, डिवाइन इंटरवेंशन के रूप में। और यही चमत्कार डॉक्यूमेंट किए जाते हैं और अगले स्टेज में प्रेजेंट किए जाते हैं फॉर बीटिफिकेशन। तो अगर प्रेयर में लोग मदद मांगेंगे और अगर वो मदद उनकी उनको मिल गई तो फिर वो डॉक्यूमेंट किया जाता है चर्च के द्वारा और आगे उसे बीटिफिकेशन में यूज़ किया जाता है। अब आते हैं तीसरे स्टेप पर, जिसे बीटिफिकेशन भी कहा जाता है। बीटिफाई होने के बाद व्यक्ति को कहा जाएगा ब्लेसेड। तो ब्लेसेड कब कहे जाते हैं? जब चमत्कार प्रूव हो जाए। तो मैंने आपको बताया सेकंड स्टेज में वेनरेबल बनने के बाद, सम्मानीय बनने के बाद प्रेयर्स में उनका नाम लिया जाएगा, लोग उनसे चमत्कार की उम्मीद रखेंगे और अगर ऐसे चमत्कार डॉक्यूमेंटेड हैं तो फिर उन्हें इन्वेस्टिगेट किया जाता है, उनकी जांच होती है वेटिकन द्वारा, और जब वो अप्रूव हो जाते हैं तब उन्हें कहा जाता है ब्लेसेड। तो एक चमत्कार यहाँ पर प्रूव होना जरूरी है उस सेंट से रिलेटेड, वुड बी सेंट से रिलेटेड। और बीटिफिकेशन की सेरेमनी होती है वेटिकन में भी और गृह देश में भी, दोनों जगह। तो दो हज़ार में mariam thresia को बीटिफाई कर दिया गया था और उसके बाद से वो ब्लेसेड स्टेज पर आ गई थी। चौथा और आखिरी स्टेज होता है सेंटहुड, जिसे कई बार कैननाइजेशन भी कहा जाता है। और ये जो सेंटहुड वाला है, यहाँ पर एक और चमत्कार प्रूव करना होता है, सेकंड मिरेकल प्रूव करना होता है। और कभी कभी ये सेकंड मिरेकल की कंडीशन वेव ऑफ कर दी जाती है, बहुत रेयर केसेस में करी जाती है, मोस्टली सेकंड चमत्कार प्रूव करना होता है। अगर चर्च कन्विंस्ड है कि एक और चमत्कार हुआ है और इस चमत्कार में मेनली मेडिकल चमत्कार होना ज़रूरी है, जैसे कोई बीमार है तो और उसे फिर से ठीक कर दिया गया, तो इस तरह का चमत्कार होना ज़रूरी है, उसे प्रूव किया जाता है। और अब डॉक्टर्स से भी इसका सर्टिफिकेट लिया जाता है या फिर डॉक्टर्स से प्रूव करवाया जाता है कि हाँ ये व्यक्ति चमत्कारिक रूप से ठीक हुआ है बिना किसी दवाइयों के। तो जैसे mariam thresia के केस में एक बच्चा था, नवजात था, जो काफ़ी बीमार हो गया था और डॉक्टर्स ने अपने हाथ खड़े कर दिए थे। तो उस बच्चे के माँ बाप ने mariam thresia से मदद मांगी और वो बच्चा ठीक हो गया, सही हो गया। तो डॉक्टर्स ने कहा कि हाँ ये हमारे कारण ठीक नहीं हुआ है, कुछ और पावर है जिसके कारण ये ठीक हुआ है। तो इस तरह का डॉक्यूमेंटेड चमत्कार होना ज़रूरी है और अगर ये हो जाता है तो फिर कैननाइजेशन की सेरेमनी होती है और उस व्यक्ति को सेंट का दर्जा मिल जाएगा। कैननाइजेशन में जनरली एक बहुत बड़ी सेरेमनी होती है, जैसे भारत से एक बहुत बड़ा डेलीगेशन गया है, उसमें तीन सौ से भी ज़्यादा लोग हैं, इनफैक्ट एम पीज़, मिनिस्टर्स, ऐसे लोग तक गए हैं केरल से, और जो उनका ऑर्गेनाइजेशन है वहाँ से भी तीन सौ सिस्टर्स गई हैं वेटिकन सिटी। ये आप देख देख ही सकते हैं कि ये लेटेस्ट सेरेमनी है, इसमें जो अभी सेंट बनाए गए हैं उन लोगों की फ़ोटोग्राफ्स हैं, और ये रही mariam thresia, उनकी फ़ोटोग्राफ जो वेटिकन की गैलरीज से लटक रही हैं नीचे। और यहाँ पर एक बहुत बड़ा मास होता है, मास यानी पब्लिक कॉन्ग्रीगेशन है, जहाँ पर पोप आकर खुद इस सेरेमनी को आगे बढ़ाते हैं। अब आते हैं हम लॉन्ग क्यू, यानी कि बीटिफिकेशन, कैननाइजेशन, ये ऐसे प्रोसेस जो सालों साल चलते हैं, इनमें कितना समय लग जाता है, कितने लोग हैं। तो अभी ब्लेसेड वाले स्टेज पर, तीसरे वाले स्टेज पर भारत से छः लोग हैं। इनमें एक व्यक्ति देवश्याम पिल्लई नाम का भी है, जो एक आम आदमी था, हिंदू था, जो कन्वर्ट हो गया क्रिश्चियनिटी में तमिलनाडु में सत्रह सौ बावन में, तो उनकी डेथ भी हो गई थी। तो अब अगला जब भी कैननाइजेशन होगा तो शायद इनको बना दिया जाएगा सेंट, तो ये भी कहलाएंगे फिर सेंट देवश्याम।
वैसे ही वेनरेबल कैटेगरी में ग्यारह लोग हैं अभी भारत से, और सर्वेंट्स ऑफ गॉड वाली स्टेज पर अभी बयालीस लोग हैं। और ऐसा ज़रूरी नहीं है कि ये सभी आगे जाकर सेंट बने, इनमें से कुछ के केसेस रिजेक्ट भी हो जाते हैं सेकंड और थर्ड स्टेज पे, या फिर चमत्कार प्रूव नहीं हो पाता। अब एक कंट्रोवर्सी भी चल रही है। क्या कंट्रोवर्सी है कि केरल में mariam thresia के चमत्कार को प्रूव या फिर सर्टिफाई किया था एक डॉक्टर ने। और ये केस क्या था कि एक बच्चा था दो हज़ार नौ में जो प्रीमेच्योर पैदा हुआ था हॉस्पिटल में, उसकी तबीयत ख़राब थी, माँ बाप ने mariam thresia से चमत्कार की उम्मीद रखते हुए मदद मांगी, बच्चा ठीक हो गया। और जो डॉक्टर थे, ट्रीटिंग डॉक्टर थे, डॉक्टर श्रीनिवासन नाम के एक व्यक्ति हैं, इन्होंने ये कहा था कि हाँ ये चमत्कार है, मेरे इंटरवेंशन या डॉक्टरों के दवाइयों के कारण ये ठीक नहीं हुआ है। अब इंडियन मेडिकल एसोसिएशन इसके खिलाफ है। इंडियन मेडिकल एसोसिएशन ने कहा है कि ये सही नहीं है कि डॉक्टर्स को इस तरह के चमत्कार को प्रमोट नहीं करना चाहिए, क्योंकि ये स्यूडो साइंस है। आप इस तरह से लोगों में एक गलत भ्रांति फैला रहे हो कि डॉक्टर्स के पास जाने की बजाय व्यक्ति को चमत्कार की उम्मीद रखनी चाहिए। तो ये एक नेगेटिव संदेश देता है, ये साइंस वर्सेस सूडो साइंस का डिबेट है। तो अभी इसको लेकर भी केरल में काफ़ी कॉन्ट्रोवर्सी चल रही है। अब फाइनली हम बात करते हैं कि भारत में कितने सेंट हैं। तो आज दिन तक भारत से रिलेटेड केवल ग्यारह ऐसे लोग हैं जिन्हें संत की उपाधि दी गई है, जिन्हें कैननाइज किया गया है। तो ये केवल ग्यारह संत हैं जो भारत से कनेक्टेड हैं। कनेक्टेड का क्या मतलब है? कुछ ऐसे भी हैं जो भारत में इन्होंने अपना काम किया लेकिन उनका जन्म यहाँ नहीं हुआ था। जैसे सेंट फ्रांसिस हैं, जिनका गोवा में बहुत फेमस चर्च है। सेंट फ्रांसिस स्पेन से आए थे, लेकिन उन्होंने अपनी जीवन का ज़्यादातर समय गोवा में यानी भारत में बिताया और बाद में वो सेंट बन गए थे, लेकिन वो भारत में उनका जन्म नहीं हुआ। पहले संत जिनका भारत में जन्म हुआ वो थे गोंजालो गार्सिया। ये पोर्चुगल से इनके माँ बाप आए थे यहाँ भारत, मुंबई वाले एरिया में, और ये फर्स्ट इंडिया बॉर्न सेंट कहलाते हैं। भारत से पहली महिला जो सेंट की उपाधि जिन्हें मिली थी वो थी केरल की सिस्टर अल्फोंसा। दो हज़ार आठ में इनका कैननाइजेशन हुआ था। फिर दो हज़ार सोलह में मदर टेरेसा को कैननाइज किया गया और इनका कैननाइजेशन, इनको संत की उपाधि देना एक रिकॉर्ड है अपने आप में मॉडर्न हिस्ट्री में चर्च के लिए। तो केवल उन्नीस सालों में, इनकी डेथ के उन्नीस साल के अंदर अंदर इन्हें सेंट बना दिया गया। इसको लेकर लेकर काफ़ी कंट्रोवर्सी भी थी, कई लोगों ने सवाल भी खड़े किए थे चर्च पर कि आप इतना फास्ट ट्रैक क्यों कर रहे हो प्रोसेस को। और अभी लेटेस्ट भारत से दो हज़ार उन्नीस में mariam thresia को संत की उपाधि दी गई है। तो भारत से जुड़े आज दिन तक ग्यारह लोगों को संत की उपाधि दी गई है। I hope आपको ये लेक्चर इंटरेस्टिंग लगा। Thank you very much for watching this. Have a great.